खबर है, jharkhand में पहला टीका लगा सदर अस्पताल की सफाई कर्मी मरियम गुड़िया को। जी हां दोस्तों, jharkhand में कोरोना वैक्सीनेशन की शुरुआत jharkhand में सीएम hemant soren ने की। रांची के सदर अस्पताल के सफाई कर्मी मरियम गुड़िया और मेडिका हॉस्पिटल के डॉक्टर विजय मिश्रा को पहला टीका लगाया गया। आपको बता दें कि वैक्सीन लगवाए जाने के बाद मरियम गुड़िया ने बताया कि किसी को कोरोना से डरने की आवश्यकता नहीं है और उन्हें किसी भी तरह से कोई परेशानी महसूस नहीं हो रही है। आपको बता दें कि टीका लगने वाले को कुल चार एसएमएस भेजा गया। एसएमएस की जांच करने के बाद ही वैक्सीन लगाया गया। खबर है, मुख्यमंत्री hemant soren ने किया ट्वीट, कहा कोरोना की जंग जल्द जीतेंगे। दोस्तों, मुख्यमंत्री hemant soren ने ट्विटर पर ट्वीट करके कहा कि रांची स्थित सदर अस्पताल में कोरोना टीकाकरण कार्यक्रम में शामिल होने का सौभाग्य मिला। कोरोना टीकाकरण में केंद्र सरकार की हर गाइडलाइन का पालन किया जा रहा है। उन्होंने कहा, मुझे विश्वास है देश के वैज्ञानिकों की कड़ी मेहनत की बदौलत हम कोरोना संक्रमण से जल्द जंग जीतेंगे। दोस्तों, बेहद बड़ी खबर निकल कर आ रही है। पूरा वीडियो बिल्कुल अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जी हां दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है, jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता को नहीं मिली वैक्सीन लगवाने की मंजूरी। दोस्तों, jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री ने घोषणा की थी कि राज्य में कोरोना वैक्सीन आने के बाद स्वास्थ्य कर्मियों का संशय दूर करने के लिए वे पहला टीका लगवाएंगे। जी हां, लेकिन भारत सरकार ने उन्हें इसकी मंजूरी नहीं दी। आपको बता दें कि भारत सरकार ने उन्हें स्वास्थ्य कर्मी मानने से इनकार कर दिया। जी हां, बता दें कि स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने स्वास्थ्य मंत्रालय भारत सरकार को लिखा था कि वे स्वास्थ्य विभाग के कर्मी हैं, इसलिए उन्हें पहला टीका लगवाने की मंजूरी मिलनी चाहिए, लेकिन भारत सरकार ने उन्हें स्वास्थ्य कर्मी मानने से इनकार कर दिया। खबर है, jharkhand में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव अप्रैल में होने की संभावना। दोस्तों, jharkhand में अप्रैल 2021 के अंत तक चुनाव कराया जा सकता है। jharkhand राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। राज्य निर्वाचन आयुक्त के पद पर नियुक्त को आवश्यक बताते हुए, जी हां, नियुक्ति को आवश्यक बताते हुए पंचायती राज विभाग ने मुख्यमंत्री से शीघ्र फैसला लेने का अनुरोध किया है। आपको बता दें कि राज्य सरकार ने पंचायत चुनाव के लिए तैयारियां शुरू कर दी हैं। खबरों की माने तो राज्य में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव अप्रैल महीने के अंत तक होने की संभावना बताई जा रही है। लॉकडाउन के कारण राज्य में नवंबर दिसंबर 2020 में होने वाले पंचायत चुनाव नियत समय पर नहीं होने के कारण त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव पंचायती व्यवस्था स्वतः विघटित हो गई। जी आपको बता दें कि वर्तमान वर्तमान में राज्य सरकार ने पंचायती राज व्यवस्था के संचालन हेतु छह माह के लिए कार्य समिति का प्रावधान किया है।
खबर है, आज से पारा शिक्षकों का आंदोलन हुआ शुरू। दोस्तों 15 जनवरी 2021 शुक्रवार को एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा के शिष्टमंडल माननीय मुख्यमंत्री श्री hemant soren जी से प्रोजेक्ट भवन में मुलाकात की। आपको बता दें कि बातचीत के दौरान मुख्यमंत्री ने काफी सकारात्मक होकर कहा कि कुछ समय दीजिए, आपकी सभी समस्याओं का समाधान होगा। उन्होंने कहा, मंगलवार को शिक्षा विभाग के अधिकारियों से पारा शिक्षकों के मुद्दे पर बातचीत करेंगे। जी हां, आपको बता दें कि एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा की राज्य इकाई ने भी दो टूक में स्पष्ट कर दिया है कि इस बार कोरे आश्वासन की पोटली पर आंदोलन वापस नहीं होगा। संघर्ष मोर्चा के अनुसार 17 जनवरी को सत्ता पक्ष के सभी विधायक, 24 जनवरी को सभी मंत्री आवास तथा 10 फरवरी को मुख्यमंत्री आवास के समक्ष पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत वादा पूरा करो प्रदर्शन होगा। संघर्ष मोर्चा ने कहा, राज्य के सभी पारा शिक्षकों से अपील है कि एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा द्वारा निर्धारित कार्यक्रम को सफल बनाने में जुट जाएं। खबर है, सड़क किनारे वाहन लावारिस हालत में रखने पर होगी बड़ी कार्रवाई। दोस्तों, राजधानी रांची में सड़क के किनारे लावारिस हालत में वाहन रखने वालों के खिलाफ अब पुलिस कार्रवाई करेगी। आपको बता दें कि लावारिस हालत में वाहनों के छोड़े जाने की वजह से जहां यातायात प्रवाह में रुकावट हो रहा है, साथ ही पर्यावरण संबंधी गंभीर खतरा पैदा हो रहा है। ट्रैफिक एसपी द्वारा दिए गए आदेश में दिल्ली हाईकोर्ट के एक आदेश का जिक्र है, जिसमें पब्लिक पार्किंग क्षेत्र में वाहनों को हटाने का आदेश पारित किया गया है। इसके तहत सार्वजनिक स्थान पर वाहन रखने से दूसरों को असुविधा या खतरा हो सकता है, इसे अपराध माना जा सकता है। ऐसे लोगों के खिलाफ मोटर वाहन अधिनियम की धारा दो सौ तिरासी ऑब्लिक दो सौ नब्बे के तहत कार्रवाई की जा सकती है। खबर है, अब रेलवे की तरह गैस सिलेंडर की भी होगी तत्काल बुकिंग। दोस्तों, इंडियन रेलवे की, जी हाँ, इंडियन रेलवे की तर्ज पर अब एलपीजी गैस सिलेंडर की भी तत्काल बुकिंग हो सकेगी। अब किसी भी दिन आप तत्काल कोटे से गैस सिलेंडर की बुकिंग करा सकते हैं। यदि आप बुकिंग प्रक्रिया को पूरा कर लेते हैं तो उसी दिन 30 से 60 मिनट के अंदर आपके घर गैस सिलेंडर की डिलीवरी हो जाएगी। बिजनेस स्टैंडर्ड रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन ऑयल घरेलू एलपीजी गैस सिलेंडर की तत्काल बुकिंग को शुरू करने की योजना पर काम कर रहा है। सूत्रों से मिल रही जानकारी के अनुसार एलपीजी गैस सिलेंडर की तत्काल बुकिंग के लिए दिन में एक फिक्स टाइम होगा और उसमें गैस बुकिंग करने वालों को आधे घंटे से एक घंटे के अंदर सिलेंडर की डिलीवरी कर दी जाएगी। जी हां, आपको बता दें कि सरकार को इसके लिए प्रस्ताव भेजा जा रहा है। इसमें दो से तीन सप्ताह का समय लग सकता है। उम्मीद है कि इसे जल्द ही लागू किया जा सकता है।
खबर है, अब नहीं बंद होगा 8 फरवरी को किसी का भी व्हाट्सएप अकाउंट। जी हाँ दोस्तों, बड़ी खुशखबरी है कि अब 8 फरवरी को किसी का भी व्हाट्सएप अकाउंट, जी हाँ व्हाट्सएप अकाउंट बंद नहीं होगा, क्योंकि कंपनी ने प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर बड़ा कदम उठाया है। खबर है कि कंपनी अब धीरे धीरे 15 मई तक पॉलिसी लागू करेंगी। कंपनी का मानना है कि पॉलिसी का समय, जी हाँ पॉलिसी का समय आगे बढ़ाने से यूजर्स को उसे समझने का टाइम मिल जाएगा। व्हाट्सएप की पेरेंट कंपनी फेसबुक ने बताया कि ऐप के नए अपडेट को लेकर लोगों को काफ़ी गलतफहमी है, जिसके चलते फिलहाल नए अपडेट को रोक दिया गया है। कंपनी ने अपने ब्लॉग में लिखाए उस तारीख को आगे बढ़ा रहे हैं, जिसमें यूजर्स से पॉलिसी और शर्तें पढ़ने और उन्हें स्वीकार करने को कहा जाएगा। 8 फरवरी को किसी का अकाउंट डिलीट या सस्पेंड नहीं किया जाएगा। हम अपनी प्राइवेसी और सुरक्षा पॉलिसी को लेकर स्पष्ट जानकारियां देंगे और लोगों के बीच फैले भ्रम को दूर करेंगे। इसके बाद कंपनी धीरे धीरे लोगों से नई पॉलिसी पर उनकी राय लेगी। इसके लिए 15 मई तक का समय तय किया गया है। खबर है, रेलवे ने फिर शुरू की ई कैटरिंग सेवा, सीट पर मिलेगा मनपसंद खाना। दोस्तों, ट्रेनों में ई कैटरिंग की सुविधा यात्रियों को फिर से रेलवे शुरू करने जा रहा है। रेल मंत्रालय ने इसके लिए आईआरसीटीसी को परमिशन दे दी है, यानी अब फिर से ट्रेनों में सफर के दौरान यात्रियों को ऑर्डर बुक करने पर खाना मिल सकेगा। इसकी शुरुआत देश के कुछ चुनिंदा रेलवे स्टेशनों से की जा रही है। कोरोना काल के दौरान ये सेवा बंद कर दी गई थी। आईआरसीटीसी की इस सुविधा के माध्यम से यात्री ऑनलाइन ही पसंदीदा रेस्टोरेंट से अपना खाना ऑर्डर कर सकते हैं। ऑर्डर करने के समय यात्रियों को यह बता दिया जाएगा कि उनका किस स्टेशन पर और कितनी देर में पहुंचेगा। यात्री को कहीं जाने की जरूरत नहीं होगी, खाने को उसके सीट पर ही डिलीवर कर दिया जाएगा। आईआरसीटीसी द्वारा अधिकृत ई कैटरिंग सर्विस रेल रेस्टोरेंट को रेल मंत्रालय ने इसके लिए परमिशन दे दी है। रेल रेस्टोरेंट जनवरी 2021 के अंतिम सप्ताह से काम शुरू करने को तैयार है। इसके लिए कंपनी ने सख्त दिशा निर्देश दिए हैं, जिसमें परिचालन के दौरान कई बार रेस्तरां के कर्मचारियों और डिलीवरी कर्मियों की थर्मल स्कैनिंग, नियमित अंतराल पर रसोई की सफाई, रेस्तरां के कर्मचारियों और डिलीवरी कर्मियों द्वारा सुरक्षात्मक फेस मास्क या फेस शील्ड का उपयोग शामिल है। खबर है, बजट में मिलेगी करदाताओं को राहत। दोस्तों, आगामी एक फरवरी को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा पेश किए जाने वाले आम बजट के प्रस्ताव में मिडिल क्लास के करदाताओं के लिए बड़ी खुशखबरी आ रही है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार बजट 2020-21 में आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत घोषित की गई रकम को कोविड 19 महामारी के खिलाफ अपनी लड़ाई में लोगों की मदद करने के लिए आगे ले जाया जा सकता है। आयकर दाताओं के लिए टैक्स छूट की सीमा को बढ़ाकर पाँच लाख रुपए तक किया जा सकता है। पहले यह सीमा ढाई लाख रुपए तय है।
आपको बता दें कि 2019 के अंतरिम बजट में सरकार ने सभी देय करों पर छूट का प्रस्ताव दिया था। यदि किसी व्यक्ति की कर योग्य आय प्रति वर्ष पाँच लाख रुपए तक है, लेकिन इसने बुनियादी छूट स्तरों को अपरिवर्तित रखा है। पिछले साल से कर छूट की सीमा अपरिवर्तित बनी हुई है। भले ही सरकार ने करदाताओं को मौजूदा कर व्यवस्था और कम वैकल्पिक दरों के साथ वैकल्पिक कर व्यवस्था के बीच चयन करने की अनुमति देकर कुछ राहत प्रदान की थी। आपको बता दें कि लोगों की बुनियादी कर छूट की सीमा बढ़ाने का प्रस्ताव विभिन्न तिमाहियों से आया है। सूत्रों के अनुसार राजस्व विभाग कर के निहितार्थों की जांच करने के बाद इस पर एक कॉल लेगा। तो दोस्तों, ये था अब तक की बड़ी खबर, breaking news, मुख्य समाचार और ताज़ा खबरों की सुर्खियां। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को वीडियो शेयर कर दीजिए, साथ ही बेल के आइकन को दबाइए ताकि हमारे आने वाले सभी लेटेस्ट breaking news की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और अब इजाज़त दें, नमस्कार।